हेलो फ्रेंड, मैं हूँ शिवानी मिश्रा। स्वागत है आप सभी का Design pur में। आज बैक blouse design बताएंगे। तो देख लीजिए, मैंने ब्लाउज ले ली है। इसकी जो लंबाई रखी है साढ़े तेरह इंच है, चौड़ाई दस इंच है, शोल्डर की चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है, आर्म होल की भी साढ़े पाँच इंच रखे हैं। गले की चौड़ाई मैं टू पॉइंट फाइव इंच रख रही हूँ, ढाई इंच अपने अकॉर्डिंग आप ढाई तीन पे मार्क कर सकते हैं जितना आपको डीप नेक चाहिए, ब्रॉड नेक चाहिए। तो मैंने देखिए नीचे की साइड से भी ढाई इंच पे ही मार्क कर दिया है। अब यहाँ से एक बराबर में लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो मैंने लाइनिंग ड्रॉ करने के बाद गले की लेंथ लेंगे तो दस इंच पे मार्क कर देंगे बिल्कुल बराबर में और लाइन को ड्रॉ कर देंगे। अब इसी तरीके जैसे मार्किंग की है गले पे सेम कटिंग भी कर देंगे गले की। ये अस्तर की कटिंग हो चुकी है। इसके साथ में ब्लाउज का मेन फैब्रिक लेंगे, इसकी भी कटिंग इसी तरीके से करेंगे जैसे अस्तर की की है। तो बिल्कुल बराबर दोनों को रख दीजिएगा और कटिंग करते हुए फैब्रिक को एक्स्ट्रा निकाल देंगे। अब अस्तर और ब्लाउज दोनों फैब्रिक को बिल्कुल बराबर एक दूसरे के रख देंगे और सिलाई लगाते हुए गले की इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो देख लीजिए मैं कैसे स्टिचिंग कर रही हूँ। इसी तरीके से दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के साथ में अटैच कर दीजिएगा। तो मैंने ये देख लीजिए पूरे गले पे सिलाई लगाते हुए दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के साथ में अटैच कर दिया है। अब इसके गले पे छोटे छोटे कट लगा देंगे। कट लगाने से जब इसको पलट कर सीधा करते हैं तो डिज़ाइन बिल्कुल बराबर में आएगी। तो मैंने कट लगा दिया, अब इसको पलट कर सीधा कर लेंगे। ये देखिए सीधा हो चुका है। इसके ऊपर से एक सिलाई लगाते हुए इसकी फिनिशिंग दे देंगे, इससे गले की डिज़ाइन उभर कर दिखने लगेगी। ये फिनिशिंग की स्टिचिंग भी कम्प्लीटली ब्लाउज की हो चुकी है। अब गले ब्लाउज की जो ऑलराउंड स्टिचिंग करेंगे। अस्तर कपड़े को बिल्कुल बराबर रखिएगा और इसके साइड साइड से सिलाई लगाते हुए पूरा इसके अच्छे तरीके से स्टिचिंग कर दीजिएगा। तो आपको समझ में आ रही होगी मैं दोनों पार्ट को एक दूसरे के साथ में कैसे अटैच कर रही हूँ। इसी तरीके से आपको अटैच करना है। तो ये देखिए ब्लाउज की ऑलराउंड स्टिचिंग कम्प्लीटली हो चुकी है। नीचे के साइड इसके टक्स लगाएंगे तो माप ले लेंगे बराबर में और माप लेते हुए दोनों साइड से ही आपको टक्स को लगाना है। ये देखिए मैंने एक साइड से ये टक्स लगा दिया है। इसी तरीके से माप लेते दूसरे साइड से भी टक्स को लगा देंगे। अब टक्स लगाने के बाद नीचे का बॉर्डर बनाएंगे। बॉर्डर बनाने के लिए मैं अस्तर का एक फैब्रिक कट कर देती हूँ। ये फैब्रिक ले लिया, इसको ब्लाउज के साथ में नीचे की साइड बराबर रखते हुए फिर ज्वाइंट करेंगे। सिलाई लगाते हुए इसको नीचे की साइड से पहले स्टिच कर दीजिएगा।
ये पट्टी देखिए मैंने स्टिच कर दी है। इस पट्टी जो स्टिच की इसको पहले फैलाएंगे, इसके ऊपर से एक सिलाई लगाते हुए ब्लाउज के फैब्रिक और अस्तर के फैब्रिक को एक सिलाई लगा के इसकी फिनिशिंग दे देंगे। अब जो ये पट्टी मैंने ज्वाइंट की इसके साथ में इसको आपको डबल फोल्ड करना है। फिर ब्लाउज के साथ में इसको ज्वाइंट करते हुए नीचे का बॉर्डर बना देंगे स्टिच करके। ये देखिए नीचे का बॉर्डर भी कम्प्लीटली ब्लाउज का बन चुका है। अब इसके गले पे आपको डिज़ाइन बना के दिखाएंगे। तो ब्लाउज साइड रखते हैं और डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने एक पट्टी कट की है। इस पट्टी की जो चौड़ाई रखी है टू पॉइंट सेवन इंच है, तो टू पॉइंट फाइव और दो लाइन और एक्स्ट्रा ले लीजिएगा, उतनी इसकी चौड़ाई रखी। इसको डबल आपको फोल्ड करना है इस तरीके से। फिर साइड से सिलाई लगाते हुए दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के साथ में अटैच कर देंगे। तो लंबी सी पट्टी बना लीजिएगा इसकी, इस तरीके से स्टिचिंग करते हुए। तो ये पट्टी देखिए मेरी बन चुकी है। अब इससे मैं आपको डिज़ाइन करके दिखाऊंगी। अगर आप चाहें तो इसको सात इंच की लंबाई पे कटिंग करके अलग अलग पार्ट में कर लीजिएगा। अब इसको साइड रखेंगे और ये कुछ फैब्रिक स्क्वायर में कट की, इनकी लंबाई चौड़ाई जो रखी है मैंने वो तीन इंच रखी है, थ्री इंचेस। इनको फोर पार्ट क्रॉसिंग में आपको फोल्ड करना है, फिर सिलाई लगाते हुए नीचे की साइड से इसको स्टिच कर देना डिज़ाइन को। ऐसे में इसके सारे डिज़ाइन बना के आपको दिखाऊंगी। कुछ डिज़ाइन देखिए मैं आपको बना के दिखा देती हूँ और सारे सेम ऐसे ही बना लीजिएगा। ये देखिए मैंने सब डिज़ाइन बना दिए, इनके थ्रेड को कटिंग करके अलग अलग कर देंगे। अब जो डिज़ाइन इसको साइड रखना है आपको। फिर मैंने ये न्यूज़पेपर लिया, इसको डबल फोल्ड कर दिया। अगर आप चाहें तो इसकी जगह बकरम भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा डिज़ाइन को इजी दिखाने के लिए आपको न्यूज़पेपर की हेल्प लेती हुई डिज़ाइन बना रही हूँ। अगर आप चाहें बकरम भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए पहले इसके ऊपर इस तरीके से पट्टी रखेंगे और बीच में इसकी डिज़ाइन रखेंगे जो मैंने बनाई हुई ट्रायंगल वाली। फिर सिलाई लगा के स्टिचिंग कर देंगे एक पट्टी को इस तरीके से। मैं दूसरी पट्टी लूंगी और बीच बीच में एक ट्रायंगल वाली डिज़ाइन आपको रखते जाना है और सिलाई लगा के इसको स्टिच करते जाना है डिज़ाइन को पेपर के साथ में। ये देखिए मैंने सारे डिज़ाइन को इस तरीके से सेम बना लिया है। इसके जो नीचे का पार्ट आएगा वहाँ से आपको क्या करना है वो आप देखते रहिए, एंड में आपको समझ में आएगा डिज़ाइन कैसे बनी है।
तो ये देख लीजिए मैंने लास्ट वाली पट्टी लगाई है, इसको यहाँ से पहले स्टिच नहीं करना है, पहले इसके साथ में ये बक सॉरी ये अस्तर लगाएंगे। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, अगर आप अस्तर लगाने की जगह डायरेक्ट भी अस्तर के ऊपर डिज़ाइन को स्टिच कर सकते हैं या बकरम लगा के उसके ऊपर डिज़ाइन को स्टिच कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से सिलाई लगाते हुए इसको स्टिच कर लीजिएगा और न्यूज़पेपर को बीच बीच में निकालते जाइएगा। न्यूज़पेपर को निकाल देंगे तो ये रहेगा कि इस तरीके से आपका न्यूज़पेपर एक बार में ही निकल जाएगा, नहीं तो बाद में भी ये अपने आप धुलने के बाद ये निकल जाता है। तो मैंने ये पट्टी ले ली है, पहले न्यूज़पेपर को नीचे से रिमूव करेंगे और अस्तर जो है इसको थोड़ा सा फोल्ड करके अंदर की साइड स्टिच करना है आपको। इस तरीके से स्टिच कर दीजिएगा। अब जो ये पट्टी है इसको भी थोड़ा सा अंदर की साइड फोल्ड कीजिएगा, फिर सिलाई लगाते हुए अस्तर के ऊपर से ही रखते हुए इसको स्टिच कर देंगे। ये देखिए इसकी स्टिचिंग हो चुकी है। अब डिज़ाइन साइड रखते हुए ब्लाउज ले लिया है और blouse ke gale पे डिज़ाइन को बिल्कुल बराबर रखिएगा, जितना एक्स्ट्रा है उसे कटिंग करके निकाल दीजिएगा। फिर सिलाई लगाते हुए इसको अटैच कर देंगे गले पे। इस तरीके से दूसरे साइड से भी डिज़ाइन को अटैच कर दीजिएगा गले पे। दोनों साइड से मैंने डिज़ाइन को स्टिच कर दिया है। अब इसकी डेकोरेशन करने के लिए लेस लिए हैं, लेस को इसके कॉर्नर से रखेंगे गले पे और सिलाई लगा के पूरे गले पे लेस को स्टिच कर देंगे। अगर आपको ये डिज़ाइन ज़्यादा लंबी नहीं रखनी है गले में तो आप इसकी छोट जितनी लाइन आप बना सकते हैं उतना लाइन कम भी करके बना सकते हैं। तो मैंने देख लीजिए थोड़ा सा गला डीप नेक ज़्यादा मेरा नहीं है, छोटा गला ही है। अगर डीप नेक पहनना चाहते हैं तो लाइनिंग कम रखिएगा। तो ब्लाउज देखिए मेरी कम्प्लीटली बन चुकी है। ये blouse design बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही, बहुत ही सिंपल सी डिज़ाइन थी, बहुत ही ईजी तरीके से मैंने आपको ये वीडियो बना के दिखाया। डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मैं लेटेस्ट अपडेट पाने के, के लिए मुझे कमेंट करके बताएं आपको और कैसी डिज़ाइन देखना पसंद करेंगे। मिलते हैं नए वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching, bye bye.